देखना बोर्ड पे ध्यान देना। आपकी सेकंड क्लास है आज कॉस्ट की। मैंने फर्स्ट क्लास में कॉस्ट शीट बता दिया था, प्राइम कॉस्ट बता दिया था, फैक्ट्री ओवरहेड बता दिया था, एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड बता दिया था, कुछ इन्फॉर्मेशन। यानी आपको कॉस्ट शीट क्या है बेसिकली, आपका कॉस्ट शीट है एक तरीके से पी एंड एल, लेकिन पी एंड एल इसको फाइनेंस में बोला जाता है और कॉस्टिंग के अंदर, कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर इसको कॉस्ट बोला जाता है। इसके अंदर जैसे हम फाइनेंस के अंदर कैटेगराइज कर देते थे revenue from operation, other revenue, expense, उसी तरीके से यहाँ कैटेगराइज है। सबसे पहला हेडिंग जो जनरेट होता है उसको नाम देते हैं प्राइम कॉस्ट। इसके बाद जो हेडिंग जनरेट होता है उसको देते हैं ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। इसके बाद जो हेडिंग जनरेट होता है उसको बोलते हैं नेट फैक्ट्री कॉस्ट। इसके बाद जो हेडिंग जनरेट होता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। इसके बाद जो हेडिंग जनरेट होता है सीओजीएस। इसके बाद जो हेडिंग जनरेट होता है कॉस्ट ऑफ सेल्स। और लास्ट वन होता है हमारा सेल। प्राइम कॉस्ट के अंदर सारे के सारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं और ग्रॉस फैक्ट्री के अंदर फैक्ट्री के खर्चे हैं। बेसिकली जो पहले हम ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे तो ट्रेडिंग अकाउंट को दो पार्ट में इन्होंने डिवाइड कर दिया है। रॉ मटेरियल का खर्चा यहां डाल दिया और फैक्ट्री में अगर कोई वाटर सप्लाई का बिल है वो यहां डाल दिया, कैरिज ऑन परचेज यहां डाल दिया। लेकिन आपका और कोई अदर एक्सपेंस, कैंटीन एक्सपेंस हो गया या वेजेस हो गया, तो प्रोडक्टिव वेजेस यहाँ है, अनप्रोडक्टिव वेजेस यहाँ है, तो बेसिकली वो दो है। ये ट्रेडिंग अकाउंट ही है लेकिन इसको दो कैटेगरी में कर दिया। इसमें क्या क्या एक्सपेंस आना चाहिए, सिर्फ क्या आना चाहिए इसके अंदर, तीन चीजें आती है मेनली। एक तो परचेज आएगा ही आएगा, इसमें प्लस हो जाएगा ओपनिंग रॉ मटेरियल, बिल्कुल सिंपल है, और माइनस हो जाएगा इसमें क्लोजिंग अगर दे रखा है तो, और दो खर्चे और आ जाएंगे, प्रोडक्टिव वेजेस और डायरेक्ट एक्सपेंस। ठीक है, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, नेट फैक्ट्री और ग्रॉस फैक्ट्री के बीच में? इसमें बस डब्ल्यू I P minus करना होगा। डब्ल्यू I P क्या होता है, वर्क इन प्रोग्रेस। इसमें प्लस कर देते हैं ओपनिंग और माइनस कर देते हैं क्लोजिंग। फर्स्ट क्लास में जो मैंने करवाया, जिसने करा हुआ है फर्स्ट क्लास, उसको समझ में आ रहा होगा कि क्या मैं बोल रहा हूं। इसके बीच में क्या रिलेशन है, इसके बीच में एडमिन के खर्चे, यानी ऑफिस में खर्चे होते हैं, जैसे सैलरी दे दिया, टेलीफोन का charge, interest charge, bank bank के इंटरेस्ट चार्ज वगैरह, ये सारे खर्चे। इसके बीच में क्या रिलेशन है, इसके बीच में हमारा ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक, और वो है एफजी वाला।
यानी स्टॉक हमारे तीन तरीके के हो गए यहाँ पे। कौन कौन से तीन तरीके के स्टॉक हो गए? एक हो गया रॉ मटेरियल का, एक डब्ल्यू का, एक एफजी का। रॉ मटेरियल वाला तो प्राइम कॉस्ट में, डब्ल्यू ग्रॉस से नेट बनाने के लिए, और एफजी किसके लिए काम आएगा? लास्ट में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बनाने के लिए। इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है? सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस, बस ये चीज हमें याद रखना है। तो हम एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं। पहले हमने ब्लैंक फॉर्मेट बना लिया, ब्लैंक फॉर्मेट, और पहले लिखा मैंने प्राइम कॉस्ट, फिर लिखा हमने नेट फैक्ट्री कॉस्ट, फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। यहाँ पे एक लाइन मैंने खत्म कर दिया ग्रॉस वाला। इसके बाद कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, फिर कॉस्ट ऑफ सेल्स, फिर सेल्स। क्वेश्चन नंबर हमारे बुक में एक गिवन है, कहता है mister A mister A finish the following data relating to the manufacturing of the standard product during the month Jan. एक महीने का बनाना है। रॉ मटेरियल परचेज पंद्रह हजार है, तो ठीक है पंद्रह हजार मैं यहां लिख दूंगा सिंपल तरीके से। इसके बाद कहता है opening stock of raw material चार हजार, तो चार हजार मैंने यहां लिखा, और क्लोजिंग है हमारा पांच हजार, तो पांच हजार यहां लिखा। इन दोनों को जब माइनस कर देंगे तो आ गया एक हजार, लेकिन ये तो नेगेटिव का आ रहा है, कोई बात नहीं, यहाँ ब्रैकेट में डाल देंगे। कुछ कुछ आपको याद आ रहा होगा कैश फ्लो फॉर्मेट जो से किया था सेकंड ईयर में, उसी टाइप से हमारा। डायरेक्ट लेबर यहां आएगा, डायरेक्ट लेबर, और डायरेक्ट लेबर हमारा नौ हजार, यहां नाइन थाउजेंड ऐड कर दिया। मशीन आवर यहां आएगा फैक्ट्री ओवरहेड। अब ओवरहेड खर्चे को बोलते हैं। कहता है भाई नौ सौ घंटे चला और एक घंटे का पांच रुपए, तो नौ सौ घंटे चला और एक घंटे का पांच रुपए, तो टोटल खर्चा मशीन आवर्स आया पैंतालीस सौ। कैरिज इनवर्ड यहां का खर्चा है, याद रखना कैरिज इनवर्ड डायरेक्ट एक्सपेंस है, तो मैं यहां एक लास्ट रह गया कैरिज इनवर्ड, और कैरिज इनवर्ड दे रखा है हमें एक हजार।
भैया नमस्ते। भैया की देना एच ब्लॉक की।
कहाँ की? घर पे होगी, नीचे रखे हुए। हाँ, कैरिज इनवर्ड है हमारा एक हजार। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड बीस परसेंट। अब देखो इसको ना हम वर्क कॉस्ट भी बोलते हैं, वर्क कॉस्ट, इस ये बात ध्यान रखना है आपको, वर्क कॉस्ट, इसको हम वर्क कॉस्ट भी बोलते हैं। तो work cost net factory cost कहता है कैरिज इनवर्ड। इसके बाद है administrative overhead, admin, admin overhead बीस परसेंट ऑफ वर्क कॉस्ट, यानी जो ये रिजल्ट आएगा ना इसका बीस परसेंट है। तो चलो रिजल्ट निकाल लेते हैं, पंद्रह चौदह, चौदह और दस चौबीस, चौबीस और पैंतालीस सौ अट्ठाईस हजार पांच सौ, इसका बीस परसेंट ये है, तो इसका बीस परसेंट कितना हो जाएगा, अट्ठाईस छप्पन फिफ्टी सेवन हंड्रेड। कैसे निकाला हमने, अट्ठाईस पांच सौ इंटू में ट्वेंटी परसेंट इंटू में ट्वेंटी परसेंट, इन दोनों को ऐड कर दे अगर हम 28 और 5 33, तो कितना आ जाता है हमारा तैंतीस चौंतीस हजार दो सौ रुपए। ये आ गया कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। ठीक है, बिल्कुल सीक्वेंस से चलना है। इसके बाद कहता है सेलिंग ओवरहेड, सेलिंग ओवरहेड यहाँ का पार्ट होता है कॉस्ट ऑफ सेल से पहले, तो सेलिंग ओवरहेड पचास परसेंट पर यूनिट सोल्ड, तो पॉइंट फाइव पैसा सोल्ड। तो भाई कितने यूनिट सोल्ड किया ये तो बताओ। बाद में कहता है लास्ट में सोलह हजार यूनिट बेच दिए, तो ठीक है भाई सोलह हजार यूनिट बेचे तो इसका खर्चा तो हम मान लेते हैं कितना आएगा, आठ हजार। यूनिट प्रोड्यूस, एक पॉइंट याद रखना है आपको, यूनिट प्रोड्यूस दे रहा है ये, तो हमारा sale unit is equal to opening F G unit, इसमें हम प्लस कर देते हैं या प्लस प्रोड्यूस यूनिट और माइनस क्लोजिंग एफजी यूनिट, ये रहता है हमारा फॉर्मूला। तो हमें यहाँ से कुछ भी निकाल सकते हैं। सेलिंग यूनिट दे रखा था सोलह हजार, ओपनिंग एफजी यूनिट आपको दे रखा है दो हजार और इनफैक्ट रेट भी दे रखा है, तो वो तो हमारे यहाँ का पार्ट है, तो प्लस करेंगे ओपनिंग, ओपनिंग एफजी। आप फॉर्मेट को ध्यान से देखें तो सब कुछ आपको क्लियर होता जाएगा, बड़ा ही आसान है। तो कहता है भाई दो हजार डेढ़ रुपए के हिसाब से वन पॉइंट फाइव, यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट है, वन पॉइंट फाइव कर लेना आप इसको, तो ये आ गया तीन हजार रुपए। और माइनस कर देते हैं closing FG, closing FG unit तो पता है हमें, और क्लोजिंग एफजी यूनिट देता है ये कि भाई आपका क्लोजिंग एफजी यूनिट जो है नहीं बताया क्वेश्चन ने, चलो कोई बात नहीं, होगा देखते हैं है या नहीं है, ये दे रखा है, प्लस प्रोडक्शन दे रखा है क्या आपको, कितने यूनिट, बिल्कुल दे रखा है सत्रह हजार, माइनस क्लोजिंग नहीं दे रखा तो आप फाइंड कर सकते हैं, सत्रह और दो कितने हो गए उन्नीस हजार, और ये कितना हो गया सोलह हजार, माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा थर्टी वन हंड्रेड क्या आ गया हमारा क्लोजिंग। तो यहाँ से क्लोजिंग थर्टी वन हंड्रेड तो आ गया, लेकिन मल्टीप्लाई किससे करें, समस्या ये है। हमें इस क्वेश्चन में ये नहीं पता चल पा रहा है कि भाई मल्टीप्लाई किससे करना है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए आपको रेट जानना है, तो रेट निकालने का फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्या बेसिकली पता होना चाहिए, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जितना हमें बनाने का खर्चा पड़ा डिवाइडेड बाय प्रोडक्शन यूनिट, एक यूनिट का रेट आ जाएगा, वही रेट लेके चलेंगे। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन देखो क्या है, चौंतीस हजार यूनिट कितने बनाए हमने, क्वेश्चन में दे रखा है सत्रह हजार, कितने आ गए, इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ गया बासठ सौ, इसको माइनस कर देंगे, ठीक है। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो क्या आता है, चौंतीस दो सौ प्लस तीन हजार माइनस बासठ सौ, तो ये आ गया थर्टी वन थाउजेंड, इसमें आठ हजार जोड़ देंगे तो थर्टी नाइन थाउजेंड। सेल्स कहता है भाई हमने सोलह हजार यूनिट बेच दिए चार रुपए के, तो कितने हो गए sixty four minus plus eight thousand और minus sixty four thousand, answer पच्चीस हजार जो इसके बीच का डिफरेंस रहेगा उसको हम बोलेंगे प्रॉफिट। ये बैलेंसिंग फिगर है। क्वेश्चन में बोला गया है कि आपको कॉस्ट शीट बनाना है और statement of profit and loss. तो आप सिंपल तरीके से समझो, जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तक है ये तो हमारा हो गया ये, और इसके नीचे का पार्ट जो है ना वो प्रॉफिट एंड लॉस है। बाकी आप एक में करके दिखा दो, एग्जामिनर अपने आप ही अलग-अलग कर लेगा। तो कॉस्ट शीट में क्या है, आपको हेडिंग पता होना चाहिए। सबसे मेन पॉइंट अगर इस क्वेश्चन के अंदर मैं हाईलाइट करूँ तो आपको ये रेट निकालना पड़ेगा, ये मैं अलग से हाईलाइट कर देता हूँ। इस रेट को निकालने के लिए क्या फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। और कॉस्ट ऑफ ये कौन सा हमारा ये, और उसके डिवाइडेड बाय ये खर्चा डिवाइडेड बाय यूनिट, यूनिट कैसे निकलेगा, ये रहा फॉर्मूला। यहां अगर मिसिंग होगा तो।